हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग एसपीटी 2023 के current affairs के अंतर्गत इसके पेज नंबर सात और आठ के सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक के वन लाइनर current affairs को इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला टॉपिक है विश्व एवं भारत के तीन शीर्ष सुपर कंप्यूटर, जिसमें पहले हम लोग पढ़ेंगे विश्व के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर के बारे में। तो आइए चलते हैं, बारी बारी से पढ़ते हैं। तो पहले स्थान पर है फ्रंटियर, जो कि अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है। दूसरे स्थान पर फुगाकू है, जो कि जापान का सुपर कंप्यूटर है। और तीसरे स्थान पर लूमी है, जो कि फिनलैंड का सुपर कंप्यूटर है। तो आप लोग याद रखेंगे, पहले स्थान पर फ्रंटियर, दूसरे स्थान पर फुगाकू और तीसरे स्थान पर लूमी है। वहीं अब हम लोग देखेंगे भारत के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर, जिसमें पहला है परम सिद्धि, जो कि सी डी ए सी पुणे में स्थापित है। दूसरा प्रत्युष है, जो कि आई I T M Pune में स्थापित है। और तीसरा भारत का सुपर कंप्यूटर मिहिर है, जो कि आई I T M Pune में स्थापित है। तो ये थे भारत के शीर्ष तीन सुपर कंप्यूटर। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021, जिसका पहला पॉइंट है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 कब जारी किया गया? तो याद रखेंगे 13 जनवरी 2022 को। किसके द्वारा? तो पर्यावरण एवं वन मंत्री कौन है? तो भूपेंद्र यादव के द्वारा। साथ ही यह भी याद रखेंगे कि यह जो किस क्रम का स्थिति रिपोर्ट है, तो यह रिपोर्ट जो है यह सत्रहवीं रिपोर्ट है। अब आइए चलते हैं परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्यों को जानते हैं। तो सबसे पहला है, देश में कुल वन एवं वृक्षावरण कितना है? तो याद रखेंगे देश में कुल एवं वन वृक्षावरण आठ लाख नौ हजार पाँच सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि कुल क्षेत्रफल का चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, देश में कुल वनावरण कितना है? तो देश में कुल वनावरण सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी है। कितना? सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, जो कि कुल क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत है। आगे है, देश में कुल वृक्षावरण कितना है? तो देश में कुल वृक्षावरण पंचानवे हजार सात सौ।
अड़तालीस वर्ग किलोमीटर है, जो कि दो दशमलव नौ एक प्रतिशत है। अब आगे हम लोग जानते हैं कुल वृद्धि किसमें, तो वन और वृक्षावरण में कुल वृद्धि कितनी हुई? तो याद रखेंगे पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष 2261 वर्ग किलोमीटर की इसमें वृद्धि हुई है। नेक्स्ट है वनावरण में वृद्धि कितनी हुई? तो 2019 की तुलना में 2021 में 1540 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई किसमें? तो वन आवरण में, और यह 2019 की तुलना में 0.22 प्रतिशत है। नेक्स्ट है वृक्षावरण में कितनी वृद्धि हुई 2019 की तुलना में? तो 721 वर्ग किलोमीटर, जो कि 2019 की तुलना में 0.76 प्रतिशत है। अब आगे है देश में कुल मैनग्रोव वन कितना है? तो याद रखेंगे देश में कुल मैनग्रोव वन चार हजार नौ सौ बानवे वर्ग किलोमीटर है, जिसमें कि 2019 की तुलना में 17 किलोमीटर स्क्वायर अर्थात 17 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है। अब आगे है सर्वाधिक मैनग्रोव वन क्षेत्र वाले राज्य कौन है? तो सर्वाधिक मैनग्रोव वन क्षेत्र वाले राज्य हैं पहले स्थान पर पश्चिम बंगाल, जहां बयालीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत पर वन है। दूसरे स्थान पर गुजरात है, जहां तेईस दशमलव पाँच चार प्रतिशत पर वन है। और तीसरा है अंडमान निकोबार, जहां बारह दशमलव तीन चार प्रतिशत पर वन है। तो आप लोग याद रखेंगे सर्वाधिक मैनग्रोव वन क्षेत्र वाले राज्य है पहले स्थान पर पश्चिम बंगाल, फिर गुजरात और तीसरे स्थान पर अंडमान निकोबार। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्य कौन है? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश और फिर तीसरे स्थान पर छत्तीसगढ़, जिसमें कि मध्य प्रदेश में सतहत्तर हजार चार सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर पर वन है। वहीं अरुणाचल प्रदेश में छियासठ हजार छः सौ अट्ठासी वर्ग किलोमीटर में वन है और छत्तीसगढ़ में पचपन हजार सात सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर में वन है। नेक्स्ट है सबसे कम वन क्षेत्र वाले राज्य कौन है? तो याद रखेंगे तीन राज्य यहाँ दिया गया है। पहले स्थान पर हरियाणा है, जहाँ मात्र 1603 वर्ग किलोमीटर में वन है। दूसरे स्थान पर पंजाब है, जहाँ अठारह सौ सैंतालीस किलोमीटर सॉरी वर्ग किलोमीटर में वन है और तीसरे स्थान पर गोवा है, जहाँ मात्र बाईस सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर में वन है। तो यह था सबसे कम वन क्षेत्र वाले तीन राज्य कौन-कौन? हरियाणा, पंजाब और गोवा। आगे है वन आवरण में वृद्धि दिखाने वाले शीर्ष राज्य कौन-कौन है? तो तीन राज्य दिए गए हैं। पहला आंध्र प्रदेश, जहां छह सौ सैंतालीस।
वर्ग किलोमीटर की वनावरण में वृद्धि हुई। दूसरा है तेलंगाना, जहां 632 वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई। और तीसरा है उड़ीसा, जहां पाँच वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई। तो ये थे वनावरण में वृद्धि दिखाने वाले शीर्ष तीन राज्य। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक वनावरण प्रतिशत वाला राज्य कौन कौन है? अर्थात वैसा राज्य जहां सबसे ज़्यादा वन आवरण में प्रतिशत में वृद्धि हुई हो, तो इसका नाम है मिजोरम पहले स्थान पर, जहां चौरासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई। दूसरा है अरुणाचल प्रदेश, जहां उनासी दशमलव तीन तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई। और तीसरा है मेघालय, जहां छिहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। आगे है, देश के वनों में कुल कार्बन स्टॉक कितना है? तो याद रखेंगे सात हज़ार दो सौ चार मिलियन टन, यह लगभग आपको बतलाया गया है। तो याद रखेंगे देश के वनों में कुल कार्बन स्टॉक बहत्तर सौ चार मिलियन टन है। अब हम लोग प्रमुख कृषिगत उत्पादन भारत एवं विश्व में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग विश्व में प्रथम को पढ़ेंगे। तो आइए चलते हैं, चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस देश में होता? तो याद रखेंगे चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में होता है। वहीं गेहूं और आलू का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो यह भी सबसे ज़्यादा चीन में होता है। नेक्स्ट है, मक्का का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस देश में होता? तो याद रखेंगे मक्का का उत्पादन सबसे ज़्यादा अमेरिका में होता है। नेक्स्ट है, दलहन या फिर दालें का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो दलहन या फिर दालों का उत्पादन सबसे ज़्यादा अपने देश भारत में होता है। नेक्स्ट है, मूंगफली का उत्पादन किस देश में सबसे ज़्यादा होता? तो याद रखेंगे मूंगफली का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में होता है। नेक्स्ट है, गन्ना का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो इसका उत्तर है ब्राज़ील में। गन्ना का उत्पादन सबसे ज़्यादा ब्राज़ील में होता है। नेक्स्ट है, जूट का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो भारत में। जूट का उत्पादन सबसे ज़्यादा अपने देश भारत में होता है। नेक्स्ट है, तंबाकू का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस देश में होता? तो याद रखेंगे तंबाकू का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में होता है। किस देश में? चीन में। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक रबर का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस देश में होता? तो इसका उत्तर है थाईलैंड में। कहाँ? थाईलैंड में। अगला प्रश्न है, कॉफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस देश में होता? तो याद रखेंगे कॉफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा ब्राज़ील में होता है। नेक्स्ट है, सूरजमुखी का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे सूरजमुखी का उत्पादन सबसे ज़्यादा यूक्रेन में होता है।
नेक्स्ट है, ज्वार का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे ज्वार का उत्पादन सबसे ज़्यादा अमेरिका में होता है। वहीं नेक्स्ट प्रश्न है, कपास का उत्पादन किस देश में सबसे ज़्यादा होता है? तो कपास का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में होता है। नेक्स्ट है, प्याज का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे प्याज का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में होता है। नेक्स्ट है, चाय का उत्पादन भी सबसे ज़्यादा चीन में ही होता है। नेक्स्ट है, सोयाबीन का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे सोयाबीन का उत्पादन सबसे ज़्यादा अमेरिका में होता है। नेक्स्ट है, दूध। दूध का उत्पादन सबसे ज़्यादा भारत में होता है, कहाँ? भारत में। नेक्स्ट है, चीनी का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो चीनी का उत्पादन सबसे ज़्यादा भारत में होता है। नेक्स्ट है, मसाला का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो आप सभी लोग जानते होंगे मसाला का उत्पादन सबसे ज़्यादा भारत में होता है। नेक्स्ट है, तिलहन का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे तिलहन का उत्पादन सबसे ज़्यादा भारत में होता है। तो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कि विभिन्न देशों में सबसे ज़्यादा कृषिगत उत्पादन किस देश में होता है। अब हम लोग भारत में प्रथम राज्य के बारे में जानेंगे कि कौन सा राज्य जो है प्रमुख कृषिगत उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। तो आइए चलते हैं बारी बारी से देखते हैं। तो पहला है चावल का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता? तो याद रखेंगे चावल का उत्पादन सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में होता है। वहीं नेक्स्ट है गेहूं या फिर आलू का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो गेहूं या आलू का उत्पादन सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में होता है। नेक्स्ट है मक्का का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे मक्का का उत्पादन सबसे ज़्यादा कर्नाटक में होता है। नेक्स्ट है दलहन या फिर दालें का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट प्रश्न है मूंगफली का उत्पादन किस राज्य में ज़्यादा होता? तो इसका उत्तर है गुजरात में। कहाँ? गुजरात में। नेक्स्ट है गन्ना का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? तो गन्ना का उत्पादन सबसे ज़्यादा भारत में उत्तर प्रदेश राज्य में होता है। नेक्स्ट है जूट का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता? तो पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है तंबाकू का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? तो याद रखेंगे तंबाकू का उत्पादन सबसे ज़्यादा आंध्र प्रदेश में होता है। किस राज्य में? आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट है प्राकृतिक रबर का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? तो इसका उत्तर है केरल में। कहाँ? केरल। अगला प्रश्न है कॉफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? तो कॉफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा कर्नाटक में होता है। नेक्स्ट है सूरजमुखी का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? तो इसका उत्तर है यूक्रेन में। अगला प्रश्न है, ज्वार का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता? तो याद रखेंगे ज्वार का उत्पादन सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में होता है। कहाँ? महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, कपास का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता? तो इसका उत्तर है गुजरात में। नेक्स्ट है, प्याज का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता है? तो याद रखेंगे महाराष्ट्र में। प्याज का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता है? महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, चाय का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ, किस राज्य में होता है? तो याद रखेंगे असम अर्थात असम में। अगला प्रश्न है, सोयाबीन का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? तो याद रखेंगे मध्य प्रदेश में। किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, दूध का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता? तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश में। दूध का उत्पादन सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश राज्य में होता है। नेक्स्ट है, चीनी का उत्पादन किस राज्य में ज़्यादा होता है? तो महाराष्ट्र में। किस राज्य में? महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, मसाला का उत्पादन किस राज्य में ज़्यादा होता? तो याद रखेंगे मध्य प्रदेश में। मसाला का उत्पादन किस राज्य में सबसे ज़्यादा होता है? मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, कुल तिलहन का किस राज्य में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता? तो याद रखेंगे राजस्थान में। तो यह था भारत के शीर्ष राज्य जहां कृषिगत उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। अब आइए चलते हैं हम लोग प्रमुख खनिज उत्पादन भारत एवं विश्व में पढ़ेंगे। तो इसमें भी अब सबसे पहले हम लोग विश्व में प्रथम जानेंगे कि कौन सा खनिज विश्व में कहाँ सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है। तो पहला क्वेश्चन है कि कोयला किस देश में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? तो कोयला का उत्पादन सबसे ज़्यादा चीन में किया जाता है। वहीं हीरा का उत्पादन किस राज्य में होता, सॉरी किस देश में सबसे ज़्यादा होता है? तो इसका उत्तर है रूस में। नेक्स्ट है, तांबा का उत्पादन किस देश में ज़्यादा होता है? तो इसका उत्तर है चिली में। नेक्स्ट है, लौह अयस्क का विश्व में प्रथम स्थान उत्पादन करने वाला देश, तो इसका उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, चांदी का उत्पादन कौन सा देश सबसे ज़्यादा करता, अर्थात कौन सा देश प्रथम स्थान पर है उत्पादन करने में? तो याद रखेंगे मैक्सिको। नेक्स्ट है, कच्चा तेल का उत्पादन सबसे ज़्यादा कौन करता, कौन सा देश? तो अमेरिका। नेक्स्ट है, प्राकृतिक गैस का उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो याद रखेंगे रूस। नेक्स्ट है, बॉक्साइट का उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया जो है बॉक्साइट के उत्पादन करने में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट है, मैंगनीज के उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट है, सोना का उत्पादन करने में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर है? तो चीन। वहीं अभ्रक के उत्पादन में भी चीन प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट है, यूरेनियम का उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो याद रखेंगे कजाखस्तान जो है यूरेनियम के उत्पादन करने में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट है, टंगस्टन के उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर? तो याद रखेंगे चीन। नेक्स्ट है, कैडमियम के उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर? तो चीन। नेक्स्ट है, निकेल के उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर? याद रखेंगे इंडोनेशिया जो है निकेल के उत्पादन करने में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट है, क्रोमाइट के उत्पादन करने में प्रथम स्थान पर कौन सा देश? तो दक्षिण अफ्रीका। नेक्स्ट है, टीन के उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर? याद रखेंगे चीन। नेक्स्ट है, सीसा के उत्पादन करने में कौन सा देश प्रथम स्थान पर? तो इसमें भी चीन सबसे आगे है। नेक्स्ट है, प्लेटिनम के उत्पादन करने में कौन सा देश सबसे आगे है? तो याद रखेंगे दक्षिण अफ्रीका। अब आइए चलते हैं हम लोग भारत में प्रथम राज्य के बारे में जानेंगे जो विभिन्न खनिजों को उत्पादन करने में कौन शीर्ष स्थान पर है। तो पहला प्रश्न था कि कोयला के उत्पादन करने में भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? तो याद रखेंगे छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है, हीरा के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, तांबा के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य, तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, लौह अयस्क के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य, याद रखेंगे उड़ीसा। नेक्स्ट है, चांदी के उत्पादन करने में कौन सा राज्य भारत में प्रथम है? तो इसका उत्तर है राजस्थान। नेक्स्ट है, कच्चा तेल उत्पादन करने में भारत में प्रथम स्थान पर, तो राजस्थान। वहीं प्राकृतिक गैस के उत्पादन करने में भारत में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो याद रखेंगे असम राज्य। नेक्स्ट है, बॉक्साइट के उत्पादन करने में भारत का प्रथम राज्य कौन सा? तो उड़ीसा। नेक्स्ट है, मैंगनीज के उत्पादन करने में भारत का प्रथम राज्य कौन सा? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, सोना के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा? तो इसका उत्तर है कर्नाटक। नेक्स्ट है, अभ्रक के उत्पादन करने में भारत का प्रथम राज्य कौन सा? आंध्र प्रदेश। आगे है, यूरेनियम के उत्पादन करने में भारत का प्रथम राज्य कौन सा? याद रखेंगे आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, टंगस्टन के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा? आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, कैडमियम के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा है? याद रखेंगे आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, निकेल के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा है? तो इसका उत्तर है उड़ीसा। नेक्स्ट है, क्रोमाइट के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा? याद रखेंगे उड़ीसा। नेक्स्ट है, टीन के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य कौन सा? याद रखेंगे छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है, सीसा के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य, इसका उत्तर है राजस्थान। नेक्स्ट है, प्लेटिनम के उत्पादन करने में भारत में प्रथम राज्य, याद रखेंगे उड़ीसा। तो ये थे खनिज जिसका भारत में प्रथम स्थान, सॉरी खनिज जिसका उत्पादन भारत में प्रथम राज्य करने वाला राज्य कौन कौन सा है। अब आइए चलते हैं अगले पेज को पढ़ते हैं। अब हम लोग शहरों सॉरी स्थलों शहरों अभियानों के परिवर्तित नाम के बारे में पढ़ेंगे कि पुराना नाम कौन सा था और उसका परिवर्तित नाम करके क्या कर दिया गया है। इसमें पहला है कि अरुणाचल प्रदेश का होलोंगू ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का नाम क्या कर दिया गया, तो याद रखेंगे डोनी पोलो एयरपोर्ट। नेक्स्ट है महाराष्ट्र का चिपी हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, तो याद रखेंगे बैरिस्टर नाथ पाई हवाई अड्डा। क्या है? बैरिस्टर नाथ पाई हवाई अड्डा। नेक्स्ट है उज्जैन का महाकाल कॉरिडोर का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया, तो याद रखेंगे श्री महाकाल लोक। क्या कर दिया गया है? श्री महाकाल लोक। अगला प्रश्न है फैजाबाद कैंट का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, तो अयोध्या कैंट। नेक्स्ट है दौलताबाद किला जो कि महाराष्ट्र में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, तो याद रखेंगे देवगिरी किला। क्या कर दिया गया है? देवगिरी किला। आगे है कीबीथू सैन्य शिविर जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, इसका नाम क्या बदल दिया गया है, तो इसका नाम general Bipin Rawat military garrison कर दिया गया है। नेक्स्ट है दिल्ली के राजपथ का नाम करके बदलकर क्या कर दिया गया, तो कर्तव्य पथ। ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसे आप लोग जरूर याद रखेंगे। नेक्स्ट है चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो याद रखेंगे शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट है लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड जो कि इंग्लैंड का है, इसका नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया? तो सुनील गावस्कर क्रिकेट ग्राउंड के नाम पर कर दिया गया है। नेक्स्ट है पॉइंट पाँच हज़ार एक सौ चालीस जो कि द्रास सेक्टर है, इसका नाम बदलकर गन हिल कर दिया गया है। नेक्स्ट है महाराष्ट्र का औरंगाबाद जिला का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम अब बदलकर संभाजी नगर कर दिया गया है। किसका? तो औरंगाबाद जिला का नाम बदलकर संभाजी नगर कर दिया गया है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो गति शक्ति विश्वविद्यालय। क्या कर दिया गया है? गति शक्ति विश्वविद्यालय। आप लोग भी मेरे साथ दोहराते रहेंगे। नेक्स्ट है हरिजन शब्द का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो डॉक्टर अंबेडकर। किसने किया ऐसा? दिल्ली सरकार ने ऐसा किया है। नेक्स्ट है रुचि सोया इंडस्ट्रीज का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? इसका नाम कर दिया गया है पतंजलि फूड्स लिमिटेड। नेक्स्ट है टाटा स्काई का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे टाटा स्काई का नाम बदलकर टाटा प्ले कर दिया गया है। नेक्स्ट है शिवपुरी ग्राम पंचायत का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे कुंडेश्वर धाम। किसका नाम? शिवपुरी ग्राम पंचायत का नाम बदलकर कुंडेश्वर धाम कर दिया गया है। नेक्स्ट है मियाँ का बारह रेलवे स्टेशन जो कि राजस्थान में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे महेश नगर हॉल्ट। नेक्स्ट है नेक्स्ट है होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम, शिवपुरी का नाम बदलकर कुंडेश्वर धाम और बाबई जो कि मध्य प्रदेश में, ये तीनों जो है मध्य प्रदेश में है। याद रखेंगे बाबई का नाम बदलकर माखन नगर कर दिया गया है। नेक्स्ट है गुजरात का केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अब आगे है जवाहरलाल नेहरू रोड जो कि सिक्किम में है, इसका नाम बदलकर नरेंद्र मोदी मार्ग रख दिया गया है। नेक्स्ट है बिहार मखाना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो मिथिला मखाना। नेक्स्ट है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे जनरल बिपिन रावत सैनिक स्कूल। वहीं उत्तर प्रदेश के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम क्या कर दिया गया है? तो याद रखेंगे वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। नेक्स्ट है इंदौर का पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे टांटिया मामा रेलवे स्टेशन। क्या कर दिया गया है? टांटिया मामा रेलवे स्टेशन। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान दिल्ली का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम मनोहर पर्रिकर रक्षा अध्ययन और विश्लेषण संस्थान कर दिया गया है। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश के हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे रानी कमलापति रेलवे स्टेशन। अगला प्रश्न है लोकसभा राज्यसभा टीवी का नाम बदलकर संसद टीवी कर दिया गया है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के फैजाबाद रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो याद रखेंगे अयोध्या कैंट। नेक्स्ट है मिड डे मील योजना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे PM Poshan scheme. Mid day meal योजना का नाम बदलकर पीएम पोषण स्कीम कर दिया गया है। नेक्स्ट है छिंदवाड़ा सॉरी छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय जो कि मध्य प्रदेश में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम बदलकर राजा शंकर शाह विश्वविद्यालय कर दिया गया है। नेक्स्ट है असम का राजीव गांधी ओरंग रेल सॉरी ओरंग राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर ओरंग राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है। नेक्स्ट है पुणे का सेना खेल संस्थान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम नीरज चोपड़ा स्टेडियम रख दिया गया है। नेक्स्ट है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो इसका नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। नेक्स्ट है काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। इसे भी आप लोग याद रखेंगे, ये काफ़ी वीवीआई है। अगला प्रश्न है मंडवा डी रेलवे स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो बनारस जंक्शन। आगे है मोटेरा स्टेडियम जो कि अहमदाबाद गुजरात में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम। नेक्स्ट है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो शिक्षा मंत्रालय। अब अगला प्रश्न है मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। नेक्स्ट है रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा कर दिया गया है। नेक्स्ट है चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी सुरंग। अगला प्रश्न है व्हील द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप के नाम पर। नेक्स्ट है हैवलॉक द्वीप या फिर नील द्वीप का नाम, तो हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? याद रखेंगे स्वराज द्वीप और नील द्वीप का नाम बदलकर शहीद द्वीप कर दिया गया है। नेक्स्ट है रॉस द्वीप का नाम बदलकर तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया है। तो यह था परिवर्तित नाम। अब हम लोग 2021-22 में भौगोलिक संकेत अर्थात जीआई टैग प्राप्त उत्पाद के राज्य को पढ़ेंगे। इसमें पहला है सिरारखोंग या हाथी मिर्च या फिर तामेंगलोंग या कचाई नींबू के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे मणिपुर को। अगला प्रश्न है टेराकोटा के लिए जीआई टैग प्राप्त किस राज्य को हुआ? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर को। नेक्स्ट है एड्यूर मिर्च या फिर कट्टी कट्टू आम के लिए, तो याद रखेंगे केरल को। अगला प्रश्न है वाद्य यंत्र नरसिंह पेट्टई नागस्वरम, इसके लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे तमिलनाडु को। नेक्स्ट है कोविलपट्टी कदलाई मिताई या फिर जो कि मूंगफली कैंडी है, इसके लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे तमिलनाडु को। नेक्स्ट है कन्याकुमारी लौंग या फिर पलानी पंचामृतम के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे तमिलनाडु को। नेक्स्ट है तवलोपुआन या फिर पांडुम या फिर नगोते खे शॉल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे मिजोरम को। नेक्स्ट है वाडाकोलम चावल या फिर अलीबाका जलगांव केला या सफ़ेद प्याज के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे महाराष्ट्र को। अगला प्रश्न है खाजे जो कि मिठाई है, हरमल मिर्च और मिंडोली केला के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे गोवा को।
आगे है तिरूर पान का पत्ता, मयूर गुण, वायनाड रोबस्टा कॉफ़ी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे केरल को। नेक्स्ट है कुरुपुर कलमकारी पेंटिंग या कलाकुरिची वुड नक्काशी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे तमिलनाडु को। नेक्स्ट है विलो क्रिकेट बैट या फिर गुच्ची मशरूम के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे जम्मू कश्मीर को। नेक्स्ट है कोल्हापुरी चप्पल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो इसके लिए संयुक्त रूप से दो राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। कौन कौन से राज्य? उनके नाम है कर्नाटक और महाराष्ट्र। नेक्स्ट है नागा खीरा, मीठा खीरे या फिर किंग चिली के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे नागालैंड को। नेक्स्ट है कांगड़ा चाय या फिर चंबा चप्पल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे हिमाचल प्रदेश को। नेक्स्ट है कांधमाल हल्दी या उड़ीसा रसगुल्ला के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे उड़ीसा को। अगला है तांबे के उत्पाद, टमटा उत्पाद या फिर कंबल थुलमा के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे उत्तराखंड को। नेक्स्ट है ईदू मिसमी कपड़ा के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे अरुणाचल प्रदेश को। नेक्स्ट है रक्त से कार्पो खुबानी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे लद्दाख को। आगे है डिंडीगुल ताले, तिरुभुवनम शारी, श्रीविल्लर पुथुर पलकोवा के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे तमिलनाडु को। नेक्स्ट है सोजत मेहंदी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे राजस्थान को। नेक्स्ट है जीरा फुल चावल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे छत्तीसगढ़ को। फिर है सिरसी सुपारी, गुलबर्गा तुर दाल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे कर्नाटक को। नेक्स्ट है महोबा का पान या फिर बागपत उत्तर प्रदेश के रटौला आम के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे उत्तर प्रदेश को। फिर है इरोड हल्दी या फिर कंदागी साड़ी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे तमिलनाडु को। नेक्स्ट है कुर्ग, चिकन मंगलूर, बाबा बुदनगिरी अरेबिका कॉफ़ी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो इसका उत्तर है कर्नाटक को। नेक्स्ट है कुमाऊं का च्यूरा तेल या फिर मुनस्यारी राजमा के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? याद रखेंगे उत्तराखंड को। नेक्स्ट है मिहिदाना मिठाई या सुंदरवन शहद के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे पश्चिम बंगाल को। फिर है अराकू वैली अरेबिका कॉफ़ी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे आंध्र प्रदेश और उड़ीसा को। नेक्स्ट है भेटिया दन जो कि कालीन है, रंगोली एपन और रिंगल क्राफ्ट के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे उत्तराखंड को। वहीं नेक्स्ट है पेठापुर ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे गुजरात को। नेक्स्ट है मशहूर मिर्च डरले खुरसीनी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे सिक्किम को। नेक्स्ट है चा खाओ जो कि काले चावल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे मणिपुर को। नेक्स्ट है मिथिला मखाना सिलाव खाजा मधु पेंटिंग के सॉरी मधुबनी पेंटिंग के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे बिहार को। ये 68 बीपीएससी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसमें भी मिथिला मखाना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है हापुड़ आम या फिर सांगली हल्दी के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे महाराष्ट्र को। नेक्स्ट है जर्दालू आम, कतरनी चावल या फिर शाही लीची के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे बिहार को। नेक्स्ट है गमोचा या गुडीमा राइस वाइन या फिर शराब या तेजपुर लीची के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे असम को। नेक्स्ट है चिन्नौर चावल या कड़कनाथ मुर्गा के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे मध्य प्रदेश को। फिर है तंदूर लाल चने या आदिलाबाद द्रोका या फिर तोलिया रुमाल के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो याद रखेंगे तेलंगाना को।
अब इसका सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि भारत का जो पहला जीआई टैग दिया गया वह दार्जिलिंग की चाय को दिया गया था। कब दिया गया था? तो 2004 से 5 के बीच में। इसका पंजीकरण 10 वर्षों तक मान्य होता है। तो आज हम लोगों ने पेज नंबर सात और आठ के सभी इम्पोर्टेंट टॉपिक के वन लाइनर current affairs को पढ़ा। ऐसे ही हम लोग प्रतिदिन दो पेज के सभी वन लाइनर current affairs को पढ़ेंगे। तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।